Hello friends, this is Vikram and welcome you all in Flying Civic. आज टोटल फाइव stocks के बारे में बात करेंगे जिनको आज मैंने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है। पांचों Stocks को मैंने खुद ने बाई किया है, तो उनके पीछे की रीजनिंग देखेंगे एंड देखेंगे कि वो Stocks कैसे आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न देने में कैपेबल है। सबसे पहले निफ्टी आईटी इंडेक्स की अगर बात की जाए तो ये अपने रिसेंट हाई से अराउंड थर्टीन परसेंट के डाउन साइड पे थी एंड जो पहले एक रेजिस्टेंस था वहीं पे ये एक सपोर्ट के रूप में अभी काम कर रहा है। जो ये ब्लू लाइन है ये कल के वीडियो में मैंने ड्रॉ की थी कि ये एक सपोर्ट हो सकता है इस फॉल का, तो बिल्कुल यहीं से यहाँ से निफ्टी आईटी के जो इंडेक्स है वो ऊपर की तरफ ट्रेडिंग करना स्टार्ट करी है। तो उसके चलते मैंने तीन आईटी Stocks को बाई किए हैं एंड दो फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड Stocks हैं। वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरी रीजनिंग समझ में आ सके एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहला स्टॉक जो मैंने बाई किया है वो है एक स्मॉल कैप कैटेगरी से आईटी स्टॉक जिसका नाम है लेटेंट व्यू एनालिटिक्स। ये एक डेटा एनालिटिक्स की कंपनी है एंड रिसेंटली ये इसका आईपीओ आके ये कंपनी लिस्ट हुई थी अराउंड नवंबर 2021 में। सेम उसी लेवल पे आज ये Stocks अवेलेबल था, अराउंड 487 के प्राइस पे मैंने इस Stocks को बाई, स्टॉक को बाई किया है। एंड इस स्टॉक का जो फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है वो काफ़ी अच्छा दिखता है एंड डेटा एनालिटिक्स का जो बिजनेस है वो भी आईटी के सेक्टर में one of the best business है एंड आने वाले टाइम में ये Stocks काफ़ी अच्छे मल्टी बैगर रिटर्न आपको दे सकता है। अगर इस स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक ने जो अपना रिसेंट हाई लगाया था वहाँ से अराउंड ये स्टॉक आज 36% के डाउन साइड पे अवेलेबल था जब मैंने इसे बाई किया था। अगर इस स्टॉक के कुछ फंडामेंटल्स की बात करें तो आरओसी जो है इसका 26.7% का है, जो कि काफ़ी अच्छा आरओसी है एंड आरओई भी 22.8% के लेवल पे नज़र आता है। नेग्लिजिबल डेट है कंपनी पे एंड अराउंड 86% की holding promoter FII and DII के पास देखने को मिलती है। एंड लास्ट वन ईयर का अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो वो 33% का है। इसी वजह से इस स्टॉक को मैंने आज अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया है एंड इस स्टॉक का फ्री कैश फ्लो देखा जाए तो वो भी काफ़ी पॉजिटिव नज़र आता है। ये था फर्स्ट स्टॉक एंड ये सेक्टरल अगर बात करें तो आईटी सेक्टर से रिलेट करता है। सेकंड स्टॉक जिसे मैंने बाई किया वो है news and technologies. Already I am holding some stocks of this particular stock and इस स्टॉक को आज मैंने अराउंड फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी के लेवल पे ऐड किया था एंड इस स्टॉक को भी हमने कल के वीडियो में डिस्कस किया था। तो इस स्टॉक के अंदर भी काफ़ी अच्छा अपसाइड दिखता है। अगर स्विंग ट्रेड की भी बात करें तो अराउंड 15% के जो अपसाइड की हमने कल बात करी थी वो 15% का स्टेक तो क्लियरली नज़र आता है, but I will be holding this stock for long term. 15% का जो पहला टारगेट है एंड अराउंड 23% का दूसरा टारगेट है, तो आप इसमें दो टारगेट कंसिडर कर सकते हैं। जैसे ये फर्स्ट टारगेट है एंड ऊपर वाला जो है सेकंड टारगेट है। एंड अगर इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करते हैं तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है। अगर कुछ फंडामेंटल्स की बात करें तो 27.6% का आरओसी है एंड 20.6% का आरओई है। जीरो डेट कंपनी है एंड अराउंड जो इस पर अगर डेट की बात करें तो बिल्कुल नेग्लिजिबल डेट है, जीरो डेट नहीं कंसिडर कर सकते, बट नेग्लिजिबल डेट है। तो ये था सेकंड स्टॉक जिसको मैंने बाई किया। थर्ड स्टॉक है लार्ज कैप कैटेगरी से, जिसका नाम है TCS। ये बिल्कुल एक सेफ बाय बाइंग है, एज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आज की जो डेली कैंडल है वो एक डोजी कैंडल बनी है। इस डाउन साइड के बाद जब डोजी कैंडल बनती है तो स्टॉक के अंदर काफ़ी चांसेज होते हैं कि अपसाइड देखने को मिले। बट मेरा इस स्टॉक को रीज़न करने के पीछे बाय करने का रीज़न ये है, कोई टेक्निकल रीज़न नहीं है, बट एक फंडामेंटल रीज़न ये है कि इस स्टॉक ने पैंतालीस सौ रुपये का बाय बैक बाई बैक अभी जारी किया है, तो कंपनी के जो प्रमोटर है वो खुद पैंतालीस सौ के रेट पे इस स्टॉक को बाई करने के लिए रेडी है। उनको पैंतालीस सौ के लेवल पे भी इस स्टॉक के अंदर वैल्यू दिखती है। मीन्स आने वाले around six to eight month के अंदर इस स्टॉक की प्राइस पैंतालीस सौ से ऊपर होगी। इस वजह से इस स्टॉक को भी मैंने ऐड किया है। तो ये थे तीन स्टॉक जिनको मैंने ऐड किया है जो कि IT sector से रिलेटेड थे। दो और स्टॉक जिनको मैंने ऐड किया उसमें फर्स्ट है HDFC bank. ये already I am holding this particular stock and आज मैंने अराउंड इसको five hundred fourteen hundred and sixty के लेवल पे ऐड किया था एंड ये स्टॉक अपने two hundred days moving average से नीचे अवेलेबल है एंड देश की सबसे बड़ी प्राइवेट सेक्टर की बैंक एंड पिछले इतने सालों से काफ़ी अच्छा बिजनेस करने वाली ये बैंक है, जिसको अराउंड मैंने आज 15% के डाउन साइड पे जब वो अवेलेबल था अपने रिसेंट हाई से तब बाय किया गया था। एंड उस टाइम अगर इसके आरएसआई की बात की जाए तो अराउंड 43 के आरएसआई पे ये स्टॉक अवेलेबल था एंड 40 से नीचे जाने को ये एक तरीके से मना कर रहा है स्टॉक आरएसआई के लेवल पे, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है अगर शॉर्ट टर्म की बात की जाए तो। एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी ये पर्टिकुलर लेवल इस स्टॉक का काफ़ी अच्छा दिखता है। 16.9% के आरओई के साथ बिजनेस करने वाली ये कंपनी है एंड अगर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 87% का स्टोइक जो है promoter F I I and D I I के पास देखने को मिलता है। लास्ट स्टॉक जिसे मैंने आज ऐड किया था वो है बजाज फाइनेंस। bajaj finance की भी ऑलरेडी मेरे पास होल्डिंग है एंड आज जब ये नीचे के लेवल पे अवेलेबल था तो इसको मैंने और ऐड किया था, अराउंड 1666 के लेवल पे ऐड किया गया था एंड ये स्टॉक अपने लगभग अपने 200 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास ही अवेलेबल है। इस इस वजह से इस स्टॉक को ऐड किया गया था। इसके अगर सपोर्ट की बात करें तो यही इसका सपोर्ट भी नज़र आता है जो कि 200 डेज मूविंग एवरेज को बिल्कुल टच करता है। तो ये स्टॉक में भी और नीचे जा सकता है, बट अगर नीचे और जाता है तो मैंने कुछ और ऐड करने का विचार है एंड यहाँ से अगर ये स्टॉक पुल बैक दिखाता है तब भी काफ़ी अच्छी बात है। अराउंड 35 के आरएसआई पे जब ये ट्रेड कर रहा था तब मैंने इस स्टॉक को ऐड किया था। अगर 90% स्टेक की बात करें तो वो promoter F I I and D I I के पास नज़र आता है। तो ये स्टॉक था पांचवा स्टॉक जिसको मैंने बाई किया था। आप पीछे की भी एनालिसिस देख सकते हैं, जैसे ये ड्राइंग मैंने पहले कैलकुलेट की थी एंड इसका ये टारगेट उस टाइम डिसाइड किया था, अराउंड 25% का टारगेट था जब ये stock around five fifty seven double zero के आसपास था।
तो ये टारगेट हमें अचीव हो गए थे। आप टाइम फ्रेम देख सकते हैं, अगर इसका टाइम फ्रेम देखा जाए तो जब ये वीडियो बनाया गया था, मे बी यहाँ ये वीडियो बनाया गया था, इसमें अगर टारगेट अचीव होने का टाइम फ्रेम देखा जाए तो 67 मार्केट डेज के अंदर ये 25% का टारगेट अचीव हो गया था, जो कि थ्री मंथ का टाइम था। अगर आप किसी स्टॉक को बाय करते हैं एंड वो बाय करने के तुरंत बाद अगर सेकेंड डे थर्ड डे अगर नीचे जाता है तो आप पैनिक होना स्टार्ट कर देते हैं। This is not the good thing. आपको मिनिमम एक क्वार्टर तो उस बिजनेस को देखना ही चाहिए। अगर आपने टेक्निकल बेसिस पे उसे बाई किया है नीचे के लेवल पे तो आपको ज़रूर, अगर आपने अच्छे से एनालाइज करके उस स्टॉक को बाई किया है नीचे के लेवल पे, आपको वन क्वार्टर या टू क्वार्टर के अंदर आपको अपने जो फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न है वो ईजिली मिल सकते हैं। तो ये एक एजुकेशनल वीडियो था, इसके अकॉर्डिंग आपको बाई या सेल नहीं करना है। एंड इसी टाइप के और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।